परिजय परिबोसोमों की संगरचना की चर्चा कर चुके हैं। तो आँ शुरू करें उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्ण करने में सक्षम हो जाएंगे साइटो पंजर यानि साइटो स्केलेटन के गुणों को जानना पक्षाम अभिकाउं तथा कशाभिकाउं यानि सीलिय तथा फ्लेजिला के गुणों को जानना तारक काई तथा तारक केंद्र यानि सेंट्रो सोम तथा सेंट्रियोल के गुणों को समझना केंद्र के गुणों को जानना सूख्ष्मकाई यानि माइक्रो बॉडी के गुणों को जानना साइटो पंजर यानि साइटो स्केलेटन के गुण साइटो पंजर यानि साइटो स्केलेटन तन्तुमें प्रोटीन योक्त संदचनाओं का एक घना जाल है जो की कोशिका द्रफे में पाया जाता है साइटो पंजर यानि साइटो स्केलेटन तांत्रिक सहायता एवं गती प्रदान करता है तथा कोजिका की आक्रिती को बनाए रखता है पक्षमा भिकाउं तथा कशा भिकाउं के गुण पक्षमा भिकाउं तथा कशा भिकाउं कोशिका जिली पर पाई जाने वाली रोम सद्रिश अपवृधियां है पक्षमा अब एक छोटी सनचना है जो चप्पू की तरहा कारे करती है ये कोशिका को या उसके चारों तरफ पाई जाने वाले दरवी की गती में सहायक है कशाभिका अपिक्षाक्रित लंबे एवं कोशिका की गती में सहायक होती है पक्षमाप एवं कशाभिका जीव द्रवे जिल्ली से धके होते हैं इनके कोर को अक्षसूत्र कहते है अक्षसूत्र कई सूख्ष्वन नलिकाओं का बना होता है जो लंबे अक्ष के समनान तरिस्थित होते हैं। अक्ष सूत्र के केंद्र में एक जोड़ा सूक्ष्म नलिका और नौ दूइक अरिये परीधी की ओर वेवस्थित सूक्ष्म नलिकाएं होती हैं। अक्षु सूत्र की सूक्ष्म नलिकाओं की इस वैवस्था को नौ जमादो प्रणाली कहते हैं केंद्रिय नलिका सेतु द्वारा जुड़े हुए एवं केंद्रिय आवरन द्वारा धके होते हैं जो पडिधिये दुईक के प्रतेक नलिका को अरिये दंड द्वारा जोडते हैं। इस प्रकार नौ अरिये तान यानि छड बनती हैं। पडिधिये दुईक सेतु द्वारा आपस में जड़े होते हैं। दोनों पक्षिमाब एवं कशाभिका तारक केंद्र सद्रिश सनचन से बाहर निकलते हैं जिसे आधारी काय कहते हैं. तारक काय तथा तारक केंद्र के गौं तारक काय वहां अंगक है जो दो बेलनाकार सनचना से मिलकर बना होता है जिसे तारक केंद्र कहते हैं तारक काय अक्रिस्टिलिये परिकेंद्रिये द्रव से घिरा होता है दोनों तारक केंद्र, तारक का defendant में एक दूसरे के लंबवत स्थित होते हैं, जिसमें प्रतीक की सनचना बैल गारी के पहिये जैसी होती है तारक केंद्र संख्या में न खोते हैं, तथा समान दूरी पर स्थित परिधिये ट्यूप यूलिन सूत्रों से बने होते हैं प्रतेक परिधिये सूत्रक एक त्रिक होते हैं तारक केंद्र का अगर भीत्री भाग प्रोटीन का बना होता है जिसे धुरी कहते हैं यह धुरी परिधिये त्रिक के नलिका से प्रोटीन से बने अरिये दंड से जुड़े होते हैं तारक केंद्र पक्षमाप एवं कशाभिका का आधारी काय बनाता है और तरकु कुतन्तु जन्तु कोशिका विभाजन के उपरांत तरकु उपकरण बनाता है केंद्रक के गुण केंद्रक की खोज सर्व प्रथम रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में आरकेट कोशिकाओं में की थी केंद्रक कोशिका का निर्देशक भी कहा जाता है केंद्रक कोशिका का सबसे महतपून भाग है जो की शरीर के सभी कोशिकी ये कारियों को संचालित तथा नियंतरित करता है फ्लेमिंग ने केंद्रक में मिलने वाले पदार्थ जो क्षारिये रंग से रंजित हो जाता है उन्हें क्रोमेटी नाम दिया अंतरकाल अवस्था केंद्रक अत्यधिक फैली हुई एवं विस्त्रित केंद्रकी ये प्रोटीन तंतु की बनी होती है जिसे क्रोमेटीन कहते है केंद्रकी ये आधात्री में एक या अधिक गुलाकार सनचनाएं मिलती है जिसे केंद्रक कहते है केंद्र कावरण दो समनांतर जिलियों से बना होता है, जिनके बीच रिक्तिस्थान पाया जाता है, जिसे परी केंद्र की अफकाश कहते हैं बाहे जिलि, समानिता, अंतर द्रवई जलिका से सतत रूप से जुड़ी रहती है और इस पर राइबोसोम भी जुड़े रहते हैं निश्चित स्थानों पर केंद्रक आवरण छिद्र बनने के कारण विच्छिन्य हो जाता है, ये छिद्र केंद्रक आवरण की दोनों जिलियों के सनलगन से बनता है इंचिद्रों से हुकर RNA और प्रोटीन अणूं केंद्रक में कोशिका द्रव्वे एवं कोशिका द्रव्व से केंद्रक की ओर आते जाते रहते हैं गुण सूत्रों के कारे कोशिका विभाजन की विभिन अवस्थाओं के दौरान कोशिकाओं में केंद्रक के स्थान पर संदच नात्मग गुण सूत्र दिखाई देते हैं क्रोमेटीन में DNA तथा कुछ एक्षारिय प्रोटीन मिलता है जिसे हिस्टोन कहते हैं इसके अतिरिक्त उनमें इतर हिस्टोन वा RNA भी मिलता है मनिश्य की एक कोशिका में लगभग दो मीटर लंबा DNA सूत्र 46 गुण सूत्रों में बिखरा होता है प्रतेक गुण सूत्र में एक प्रात्मिक संकीर्णन मिलता है जिसे गुण सूत्र बिंदू यानी सेंट्रो मेर भी कहते हैं जो की गुण सूत्र को दो भागों या भुजाओं में विभगत करता है गुण सूत्र बिंदू पर बिंब आगार की सनचना मिलती है जिसे काइनेटो कोर कहते हैं गुण सूत्र की छोटी भुजा को P भुजा कहते हैं जबकी लंबी भुजा Q भुजा कहलाती है। गुण सूत्र बिंदु की स्थिती के आधार पर गुण सूत्रों को चार प्रकारों में विभाजित किया गया है। मध्ध केंद्री यानि मेटरा सेंट्रिक, उपमध्ध केंद्री यानि सबमेटा सेंट्रिक, अगरभिंदू यानि एक्रो सेंट्रिक और अंत केंद्री यानि फीवो सेंट्रिक. मद्धे केंद्री यानि मेटरासेंट्रिक गुण सूत्र में गुण सूत्र बिंदू गुण सूत्रों के बीचों बीच स्थित होता है, जिससे गुण सूत्र की दोनों भुजाएं बराबर लंबाई की होती हैं. उप मद्धे केंद्री यानि सब मेटरासेंट्रिक गुण सूत्र में गुण सूत्र बिंदू गुण सूत्र के मद्धे से हटकर होता है, जिसके परिणाम सरूप एक भुजा चोटी और एक भुजा बड़ी होती है. अग्रबिंदू यानि एक्रोसेंट्रिक गुण सूत्र में गुण सूत्र बिंदू इसके बिल्कुल किनारे पर मिलता है, जिससे एक भुजा अत्यंत चोटी और एक भुजा बहुत बड़ी होती है. अंतकेंद्री यानि टीलोसेंट्रिक गुण सूत्र में गुण सूत्र बिंदू गुण सूत्र के शीर्ष पर स्थित होता है. कभी कभी कुछ गुण सूत्र में निश्चित स्थानों पर अरंचित दुटिय संकीरन भी मिलता है जो गुण सूत्र के छोटे से अंश के रूप में दिखाई पड़ता है जिसे अनुशंगी यानि सेटलाइट कहते हैं विशेश प्रकार के गुण सूत्र दो विशेश प्रकार के गुण सूत्र होते हैं लैंप ब्रुष गुण सूत्र तथा पॉलिटिन गुण सूत्र लैंप ब्रुष गुण सूत्र एमफिबिया के अंड जननों में पाए जाते हैं लेंप ब्रुश के लूप DNA, RNA तथा प्रोटीन से मिल कर बने होते हैं। लेंप ब्रुश गुण सूत्र अर्थ सूत्री विभाजन की पूर्वा वस्था में दिखाई देते हैं। पॉलिटिन गुण सूत्र कुछ कीटों की कोशिकाओं में पाय जाते हैं। बिना किसी कोशिका विभाजन के पॉलिटिन गुण सूत्र, DNA के दुई गुणन के परिणाम सो रूप निर्मित होते हैं। पॉलिटिन गुण सूत्र में बॉल बियानी चल्ले पाय जाते हैं, जिन पर RNA तथा प्रोटीन संशिलेशन होता है। सूक्ष्म काई के गुण बहुत सारी जिल्ली आवरित सूक्ष्म थैलियां जिसमें विभिन्न प्रकार के एंजाइम मिलते हैं, ये पॉधे और जन्तु कोशिकाओं में पाही जाती हैं। सूक्ष्म काई पर ओक्सिसोम तथा ग्लाई ओक्सिसोम से मिलकर बने होते हैं, जो की पर ओक्सिसाइट के आगास से कोशिका की रक्षा करते हैं। पर ओक्सिसोम में ग्लाई कोलिट ओक्सिडेज एंजाइम पाया जाता है, जो की प्रकाश श्वसन में सहायक है। स्फीरो सूम, वसा का निर्मान तथा संचन की या आप जानते हैं लिविन हाक ने मचली के RBC में सर्व प्रतम केंद्रक का निरिक्षण किया D. Roberts तथा उनके साथियों ने 1971 में केंद्रक की सनजना प्रतिपादित की थी केंद्रक में DNA तथा हिस्टोन लगभग एक-एक के अनुपात में पाए जाते हैं केंद्रिक को छोटा केंद्रक भी कहा जाता है नुकलियो सूम गुन सूत्र की क्रियात्मा की काईया कहलाते हैं प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं के नुकलियाइट का अन्य नाम जुनोफोर है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। साइटो पंचर यानी साइटो स्केलेटन तांतरिक सहायता एवं गती प्रदान करता है। तथा कोशिका की आकरिती को बनाय रखता है। पक्षमा भिकाओं तथा कशा भिकाओं कोशिका जिल्ली पर पाई जाने वाली रोम सद्रिष अपवरिध्या है। तारःक काए वह अंगक है जो दो बेलना का सनचना से मिलकर बना होता है। जिसे तारक केंद्र कहते हैं। केंद्रक दुई के जिल्ली युक्त केंद्रक जिल्ली से घिरा होता है, जिसमें केंद्रक छित्र पाए जाते हैं। भीत्री जिल्ली केंद्रक तरफ्वे वा क्रोमेटीन पदार्थ को घिरे रहती है। प्राणी कोशिका में तारक केंद्र युकमित होता है जो एक दूसरे के लंबवद इस्थित होते हैं। बहुत सारी जिली आवरित सूक्ष्म थैलियां जिसमें विभिन प्रकार के एंजाइम मिलते हैं, ये पौधे और जन्तु कोशिकाओं में पाई जाती हैं। झालब के लिए स्थित हैं, प्रुद कोशिका टूसरे के लिए के लिए।